श्री राधे राधे जी, जय जय श्री राधे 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 ब्रज वास राधे, जय जय श्री राधे। आप सबका मित्र, आपका अपना दासों का दास दीपक अग्रवाल एक बार फिर हाजिर है दिनांक 24 मई 2020 को दोपहर के ढाई बजे। मेरे पास सवाल बहुत आते हैं तो सोचा कुछ ना कुछ एक छोटे छोटे वीडियो माध्यम द्वारा आपको उन सवालों का जवाब देने की कोशिश करूँ। वैसे इस दास के आप भजन बहुत पसंद करते हैं, मेरे लाइफ को बहुत पसंद करते हैं, सोचा आप छोटे छोटे वीडियो बनाओ पाँच से दस मिनट के, ताकि आपको एक एक आपके दो दो सवालों के जवाब देने की चेष्टा करूँ गुरु महाराज की कृपा से, संतों की वाणी द्वारा, अपने गोविंद की कृपा से। तो मेरे पास बहुत एक बार कई बार ये कॉमन सवाल होता है कि कि प्रभु जी, दीपक जी कि कहते हैं कि भगवान की मर्जी के ऊपर पत्ता नहीं हिलता, तो जगत में जो भी कर्म हो रहे हैं, पाप हो रहे हैं, वो सब भगवान की मर्जी से हो रहे हैं। जितनी लूट घसोट हो रही है, जितने मर्डर हो रहे हैं, या ये बलात्कार हो रहे हैं, नहीं, इन सब में भगवान का कोई इंटरफेयर नहीं है। इन सब में भगवान का कोई इंटरफेयर नहीं है। क्यों? क्योंकि श्री कृष्ण ने अर्जुन को साफ कहा है, हे अर्जुन, तेरे कर्म में मेरा इंटरफेयर नहीं है। अर्थात हम जो भी कर्म करते हैं अपनी सोच के अनुसार करते हैं, उसमें भगवान इंटरफेयर नहीं करता। श्री कृष्ण ने अर्जुन को पूरा गीता का उपदेश दिया एकादशी के दिन। आपको पता होगा एकादशी के दिन 45 मिनट का पूरा गीता का ज्ञान दिया था, जिसे कहते हैं आप श्रीमद् भगवत गीता, ठीक है, 700 श्लोकों की है। तो आप ये बात समझ लो, उसमें साफ बोला है, सब पूरा उपदेश देने के बाद कि अर्जुन अब फैसला तेरे ऊपर है, तूने क्या करना है, युद्ध करना है कि नहीं करना, ये बुद्धि विवेक पे मैं तेरे पे निर्भर करता है। श्री कृष्ण हमें सब कुछ श्री कृष्ण ने दिया है, लेकिन हमारे फैसलों में इंटरफेयर नहीं किया कभी। तो इसलिए हम जो भी करते हैं अपनी बुद्धि विवेक, अपने कामना विभूत होकर, कामना में फंसकर वो कर्म करते हैं। आज दुनिया में जो आतंकवाद फैला हुआ है क्या है? इंसान अपनी सोच के लिए, अपने मैं और अपने अहंकार के कारण निर्दोष लोगों को मार रहा है, वो बंदूक उठाए घूम रहा है। आज जितने भी दुनिया में या अपने हिंदुस्तान के अंदर बलात्कार हो रहे हैं, वो किसी किसी की मर्जी से नहीं हो रहे। एक इंसान की गंदी सोच के कारण उसके अंदर बुद्धि विवेक है, उसका इस्तेमाल ना करके वो वासना के अधीन होकर वो कुकर्म कर रहा है। ये याद रखना। आज जितने भी घरों के अंदर भाई भाई एक दूसरे को मार रहे हैं, बुद्धि विवेक खो के अपने स्वार्थ के लिए मार रहे हैं कि नहीं मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, तू ऐसा तू ऐसा। भगवान इसमें कहीं इंटरफेयर नहीं करते। आज मैं आपको जो अच्छी बातें बता रहा हूं, गोविंद की कृपा से बता रहा हूं, ये गोविंद की कृपा से बता रहा हूं, जो बात बता रहा हूं समझ लो ध्यान से। हम हमारे कर्म में भगवान का इंटरफेयर नहीं है। अगर भाई भाई के लिए आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे की जायदाद के लिए हड़पने के लिए, जायदाद के लिए भाई भाई को मारता है, वो भगवान नहीं करवाता है। वो इंसान के कर्म होते हैं जो वो अकर्म के अंदर बंद के अपना बुद्धि विवेक, विजय कहते हैं ना, विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब हमारा बुरा वक्त आता है सबसे पहले हमारी बुद्धि हर ली जाती है ताकि हम सही फैसला ना कर सकें। इसलिए कहते हैं सदा हरि कीर्तन करो, कभी पाप तुम्हें छू नहीं पाएगा, पाप छू भी जाएगा तो तुम्हें तुम्हारे से कोई पाप नहीं करा पाएगा। इसलिए ये बात आप समझ लो कि अगर किसी बहन बेटी का बलात्कार होता है तो भगवान की मर्जी से नहीं होता। अगर किसी का मर्डर हो जाता है तो भगवान की मर्जी से नहीं होता। जिसका मर्डर हुआ है उसके कोई पूर्व जन्म के पाप एक्टिव हो गए और जिसने किया है उसका जेल जाना लिखा था, तो भगवान ने, भगवान ने नहीं, उसके पूर्व जन्म के कर्मों ने, जो भगवान ने फल लिखा था, कर्मों ने उसके द्वारा उसका मर्डर करवाया, जिस कारण उसे वो मर गया या उसके बीस पच्चीस टाके लगे और जिसने किया उसे जेल जाना पड़ा। ये होनी से कोई नहीं बचा। कभी कोई किसी को मारता, कभी कोई किसी को मारता। कर्मों का फंडा बड़ा गंदा, कर्मों का चक्र बड़ा गंदा। मैं हमेशा कहता हूँ कि जिस प्रकार एक हज़ार गाय में, गाय, गौ माता में बछिया अपनी माँ को ढूंढ के उसी का थन के दूध पीती है, उसी प्रकार हमारे कर्म भी हमें ढूंढ के हमारे पुण्य पाप से हमें परिचित कराते हैं, उसका फल देते हैं। समझे? एक बात हमेशा याद रखना, रावण के पास सब कुछ होते भी, लेकिन उसने, क्योंकि माया आई, माया ने उसकी बुद्धि फेर दी, इसलिए बुद्धि विवेक खोकर उसने सारे घृणित काम करे, जिस कारण वो राक्षस कहलाया। इसलिए अगर किसी बहन बेटी का बलात्कार होता है, जो करने वाला प्रभु की इच्छा से नहीं कर रहा, वो अपने इंद्रियों की, अपनी कामनाओं के वशीभूत होकर, बुद्धि विवेक खोकर उस बच्ची के साथ कर रहा है। और जिस बच्ची के साथ ऐसा घृणित कार्य हुआ है, उसके भी बेचारी के कोई पाप कर्म जागृत हो गए, जो उसको ये सजा मिली। मैं सभी बहन बेटियों का सम्मान करता हूँ, मेरे भी घर में दो बेटियाँ हैं, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, लेकिन जो सच्चाई है वो बता रहा हूँ। हम ये जब तक नहीं समझेगी कि हमें जो मिल रहा है कर्म के अधीन मिल रहा है, तब तक हम प्रभु की तरफ नहीं बढ़ सकते। भक्ति मार्ग हमें ये बताता है जो हम भुगत रहे हैं वो हमारे पूर्व जन्म के कर्मों का प्रारब्ध है, इसलिए उसे भुगतो। और जब आप भक्ति मार्ग में चलते हो तो भक्ति मार्ग में चलते चलते प्रभु की इतनी कृपा बरसती है कि जो हमारा पाप हमें तकलीफ देना चाहता है, वो बड़ी सी बड़ी चोट भी एक सुई के रूप में हमें छूती हुई निकल जाती है, हमें पता नहीं चलता, क्योंकि भक्ति मार्ग में हम डूब जाते हैं। तो इसलिए आप जो करते हो अपनी मर्जी से करते हो, भगवान उसका फल देता है। जैसे आपके पास 500 का नोट है, आपने 500 रुपये का किसी को अन्नदान दे दिया तो प्रभु उसका आपको फल देंगे। आपने 500 रुपये का कट्टा खरीद के किसी को गोली मार दी तो प्रभु उसका फल देंगे। आपने 500 रुपये संतों को दान कर दिए तो प्रभु उसका फल देंगे। प्रभु आपके कर्म का फल देते हैं, प्रभु आपसे कोई गलत कर्म नहीं कराते। आपने जो कर्म किया प्रभु ने फल दे दिया, अब आपको आगे भुगतना है, बस that's it. दूसरा, वृंदावन में लोग जाते हैं, कहते हैं प्रभु जी बहुत भीड़ होती है, इस कारण ना कभी कोई मंदिर जाने का मन नहीं करता, तो जल्दी बाहर आते हैं, भीड़ में आगे पीछे धक्के बड़े लगते हैं। अरे मेरे भाई, माता बहनों, सखा सखी, एक बात समझ लो, वो गोविंद है, वो नारायण है, उसके दर पे जब भी जाओ तो मस्ती में झूम जाओ, गीले शिकवे मत करो। वो हमें वो हमें जब अपने मंदिर के अंदर धक्के दिलवाता है ना तो उसको पॉजिटिव लो, वो हमें अपने झूले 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 में झुलवाता है, कभी आगे कभी पीछे कभी पर कभी नीचे। वो इस तरह से गोविंद अपनी धरती पर हमारे आगे पीछे धक्के देके पाप गिरा देता है। कहते हैं ना ब्रज में जाओ, मैं बहुत नाच करता हूँ, मैं बहुत नृत्य करता हूँ, मैं नहीं करता, गोविंद नृत्य है, राधा वर, चाहे वो राधा रमन जी हो, चाहे वो आ, क्या कहते हैं राधा वल्लभ हो, चाहे वो निधिवन हो, खूब उछल उछल के नृत्य करते हैं। तो वहाँ हम नहीं करते, गोविंद अपनी मस्ती में हाथ पकड़ के हमें नचाता है। क्यों? क्योंकि हम जितना प्रभु के लिए नाचेंगे प्रभु उतना खुश होंगे, प्लस साथ में नचा नचा के हमारे पाप अपनी इस पावन धरा पर गिरा के खत्म कर देते हैं। जा तेरे को पाप से मुक्त करता हूं और अपनी मस्ती में, मेरी मस्ती में झूमता रहे। लेकिन हम इंसान हैं, बाहर आके प्रभु को भूल जाते हैं, इसलिए जगत में माया पकड़ लेते हैं, फिर हम मलिन पतित पापी हो जाते हैं। इसलिए सदा प्रभु का सुमिरन करो, कभी माया तुम्हें पकड़ नहीं पाएगी, ना कोई पाप तुम्हें पकड़कर तुमसे पाप करा पाएगा। याद रहे, पाप ही तुमसे पाप करवाता है और हरि शरण में आने के बाद पाप की पावर खत्म हो जाती है, वो आपसे दूर भाग जाता है। अच्छी बात बताइए, शेयर जरूर करना। इसलिए भगवान के ऊपर इल्जाम, मेरे गोविंद श्री हरि नारायण पे, मेरे यार पे ना इल्जाम लगाने बंद कर दो। आप जो करते हो अपने बुद्धि विवेक के अनुसार करते हो, चाहे वो अच्छा कर्म करो चाहे बुरा कर्म करो, आपका उसका फल भुगतना पड़ेगा। इसलिए अपने फैसलों में प्रभु को इन्वॉल्व मत करो। जब श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को पूरा संदेश दे दिया था, बता दिया, तो ये कहता अर्जुन अब तेरे ऊपर छोड़ दिया, तूने क्या करना है। प्रभु ने इंटरफेयर नहीं किया था। प्रभु सिर्फ राह दिखाने के लिए आते हैं, गुरु हमें राह दिखाते हैं। अब आप उस पर चलोगे तो भगवत प्राप्ति होगी, नहीं चलोगे तो फिर चौरासी में फंसोगे। और याद रहे, चौरासी में हमें दो ही चीज फंसाती है, मैं और मेरा, कि मैं ही सब कुछ हूं, मेरा ये बीवी मेरी, बच्चे मेरे, पति मेरा, ये जगत मेरा, ये गाड़ी मेरी, मर्सिडीज मेरी, ये बीएमडब्ल्यू मेरी, मैं मालिक, ये मैं आपका सब कुछ बर्बाद करती है। बड़े से बड़े करोड़पति को बता रहा हूं मैं ये बात। और ये मेरा, मेरा ही बीवी, मेरे ही बच्चे, मेरा धंधा, ये आपको बर्बाद करेगा। अरे मूर्खो, ना तो शरीर आपका है ना ये जगत आपका है। इस धरा का धरा पे ही धरा रह जाएगा। तू खाली हाथ आया था, खाली हाथ जाएगा। इस शरीर पे जो तू इतरा रहा है ना, ये भी इस धरती पर तू छोड़ कर जाएगा। याद रखना, खाली हाथ आया था, खाली हाथ जाएगा। तो इस धरा का छोड़ के जाओगे तो इस पर गुमान मत करना, बल्कि इसको जरिया बनाओ प्रभु को प्राप्ति करने के लिए। शरीर एक जहाज है जिसमें आत्मा सफर करनी है, तो इस जहाज को ना प्रभु की तरफ लेके चलो जहां आत्मा और परमात्मा का मिलन हो। याद रहे, शरीर से मिलन नहीं होता परमात्मा का, शरीर द्वारा हरिनाम कीर्तन करके आत्मा का और परमात्मा का मिलन होता है। ये बात याद रखना। अच्छी बात बताइए, जिस तरह आप दिल्ली से मुंबई जाते हो, ट्रेन में जाते हो, ट्रेन आपको स्टेशन उतार देती है, आप अपने आप आगे अपने जिससे मिलना चले जाते हो, ट्रेन तो नहीं मिलती ना। वैसी ये शरीर प्रभु ने हमें विमान के रूप में दिया और इसमें आत्म रूप में प्रभु सफर कर रहे हैं और हमें हरि कीर्तन करते करते प्रभु के पास जाना है और इसी हरि कीर्तन द्वारा, वाणी द्वारा, प्रभु के सत्संग द्वारा प्रभु को पाना है। शरीर यहीं छुड़ जाएगा और आत्मा और परमात्मा का मिलन कराना है, क्योंकि हम आत्मा हैं, हम परमात्मा का अंश हैं। तो इसलिए हम आत्मा को परमात्मा में लीन होना है, क्योंकि हमें अपने गोविंद में मिलना है। तो इसलिए मिलन आत्मा और परमात्मा का होता है, शरीर का नहीं होता। तो इसलिए जीते जी भगवत प्राप्ति की कोशिश करो, जितना होगे हो सके हरि नाम में अपने इस तन को लगाओ, मन को लगाओ, वाणी को लगाओ। समझ गए? अच्छी बात बताइए, अच्छा करूंगा। परमात्मा की किसी लीला पे उंगली मत उठाओ, वरना आप परमात्मा जाने आप जानो। मैं अपनी वाणी से कुछ नहीं कहना चाहता। इसलिए ब्रज में जब भी जाओ, गोविंद की मस्ती में खो जाओ, खूब नृत्य करो, खूब नाचो। याद रहे, जो प्रभु के प्रेम रस में डूब के खूब नृत्य करता है, माया उसे नहीं नचाती। जो प्रभु का बंदर बन के प्रभु को खुश करने के लिए उछल उछल के, नाचने के लिए कोई स्टेप नहीं आनी चाहिए, उछल उछल के, जैसे कहते हैं ना हरे राम हरे कृष्णा वाले करते हैं, हर मंदिर में उछल उछल के करते हैं, खूब नृत्य करो, खूब नृत्य करो। अरे शरीर पर प्रभु का दिया हुआ है, प्रभु के प्रेम में इसे न्यौछावर कर दो, फिर देखो प्रभु कितनी कृपा बरसाते हैं। प्रभु को खुश करना है, हमें नारायण को पाना है। इसलिए माया से रिश्ता तोड़ो, गोविंद से रिश्ता जोड़ो। गोविंद से रिश्ता जोड़ोगे तो सारे दुख दर्दों से रिश्ता अपने आप खत्म हो जाएगा। अच्छी बात बताइए, शेयर जरूर करना, सबको जगाता हूँ, इसी तरह जगाऊंगा गोविंद की कृपा से। ये सब कुछ मैंने आपको बताया श्री जी की कृपा से। इस दास का सिर्फ यही जीवन का लक्ष्य है, घर घर श्री कृष्ण, हर मन श्री कृष्ण, संपूर्ण विश्व में सनातन धर्म का परचम फहराना, घर घर श्री कृष्ण को बचाना है। इसलिए सदा अपने गोविंद नारायण से प्यार करो। जगत के हर रिश्ते जुटे, एक गोविंद का रिश्ता सच्चा। अच्छी बात लगे दास की तो शेयर करना, व्हाट्सअप पे और फेसबुक पे आप मुझसे बहुत जुड़े हुए हो, और मेरे म्यूजिक, मेरे द्वारा भजन जो आप बहुत पसंद करते हो, मेरे लाइव बहुत पसंद करते हो, तो आज से ये दास आपको कुछ ना कुछ बताता रहेगा। इसलिए प्रभु पे कभी भी इल्ज़ाम मत लगाना, ठीक है। जो करते हो आप अपने हिसाब से करते हो, प्रभु उसका फल देते हैं। और हम जितना भी वृंदावन जाके उछलते कूदते आगे पीछे झटके धक्के खाते हैं ना, वो प्रभु हमारे पाप झाड़ देते हैं। तो प्रेम से बोलो राधे राधे, जय जय श्री राधे, राधे राधे, ब्रजवास करा दे, हमें गोविंद की गलियों में हमारे गोविंद से मिला दे, जय जय श्री राधे। आप सबको दास दीपक की प्रेम भरी राधे राधे, श्री राधे, खुश रहिए।